तो आप चैप्टर थर्ड पढ़ना है स्टार्ट करते हैं तो अब इसको पढ़ने से पहले हम इसके अंदर कितने टॉपिक्स हैं यह सब पढ़ लेते हैं तो चलिए देखते हैं तो फर्स्ट टॉपिक हमारा क्या है system of classification, यानि जो classification होता वो किस की system पे हुआ था, तो पहला पाम सा है artificial classification, दूसरा natural, तीसरा phylogenetic और चौथा fanatic classification, तो यह classification चार तरीके से हुआ था, अब जो fanatic classification है, वो हमारा further divided, further divided three types में, तो पहला क्या है numerical taxonomy, दूसरा cytotexonomy, और तीसरा chemotexonomy, तो यह सब अभी हम पढ़ेंगे, यह next lecture में one by one, यह सब के detailed study है, next topic kingdom planty, तो अब chapter का नामी जैसे कि हम लोग जान रहेगे, plant kingdom है, तो इसमें हम सब plants के बारे में पढ़ेंगे, तो kingdom planty क्या है, further divided five sub kingdom में, तो पहला क्या है, algae, तो algae में भी हमारे sub phylum है, तो three sub phylum है, इसमें कौन कौन सा, chlorophyce, fewophyce और rhodophyce, यह सब अभी पढ़ना है हमको, दूसरा kingdom कौन सा है, दूसरा kingdom कौन सा है, ब्रायोफाइटर, तो ब्रायोफाइटर क्या further दो सब kingdom में डिवाइड है कौन सा, लिवर वर्ट और मॉसेज में, next is teradophyta, fourth one is gymnosperm and fifth angiosperm, तो इन सब कोई सा phylum नहीं है, तो इसमें हम angiosperm की life cycle के बारे में भी पढ़ेंगे, और इसका male sex organ पढ़ेंगे क्या है, stamen, और female क्या है, carpel, यह सब का diagrammatic structure भी हमें देखना है, और जो इसका है वो उसका life cycle पूरा, यह सब आगे की lecture में सब पढ़ने क को मिलेगा आपको, next topic हमारे के है double fertilization, इस chapter का बहुत ही important topic है यह, आप लोग जरूर ध्यान से पढ़ें, next plant life cycle and alternation of generation, तो alternation of generation में क्या है, haplodiplontic, diplontic और haplontic, तीनों stages के बारे में आपको पढ़ना है, और इसका example भी आपको इसमें पढ़ने को मिलेगा, तो चलिए, इसमे total हमारे 26 topics हैं इस chapter के अंडर, तो हम अपना one by one, next chapter में, next lecture में हम पढ़ने start करेंगे, तो तब तक के लिए, आप मेरे चैनल subscribe कर लीजे, ताकि आपको इसके latest notification मिलते रहें, और आपको इस chapter का notes, Instagram page पे मिलेगा, आप मेरे YouTube चैनल से description box में जाके, link आपको directly वहां मिल जाएगा, तो आप मेरे चैनल subscribe कर लीजे, ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो, तो बस thank you.